गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीकली वोकैबुलरी के रिवीजन की। डॉक्यूमेंट की पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर टेलीग्राम ग्रुप के लिंक को एक्सेस कर पाएंगे। तो चलिए फटाफट से रिवीजन करते हैं अपना जो प्रीवियस सिक्स डेज में हमने वोकैब किया उसका रिवीजन करते हैं फटाफट से। हमारा पहला वर्ड था फ्लॉन्डर। फ्लॉन्डर यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। फ्लॉन्डर का मतलब होता है एकदम से लड़खड़ा जाना किसी चीज़ का, या असफलता लगना किसी, कोई हम काम कर रहे हैं तो उसमें एकदम से असफल हो जाना या लड़खड़ाने की स्थिति होना, उसको बोला जाता है फ्लॉन्डर। अगला हमारा शब्द है कॉन्सिक्वेंस। कॉन्सिक्वेंस यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। कॉन्सिक्वेंस का मतलब होता है हमने किसी तरह का कोई काम किया है तो उसके काम करने के बाद में आने वाला जो परिणाम होगा, नतीजा होना, नतीजा होगा या फल, रिजल्ट या इफेक्ट हम बोल सकते हैं, आउटकम उसका बोल सकते हैं, उसे बोला जाएगा कॉन्सिक्वेंस। अगला हमारा शब्द है अफ्लुएंट। अफ्लुएंट यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। अफ्लुएंट का मतलब होता है अमीर व्यक्ति, धनी व्यक्ति से जो एकदम समृद्ध हो, जिसके पास संसाधनों की किसी भी तरह की कोई कमी ना हो, उसे बोला जाएगा अफ्लुएंट। अगला हमारा शब्द था एपेक्स। एपेक्स यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एपेक्स का मतलब होता है उच्चतम शिखर या चोटी। इसका यूज हुआ था एपेक्स कोर्ट के लिए, जो उच्चतम न्यायालय होता है, सुप्रीम कोर्ट होता है, उसे बोला गया था एपेक्स कोर्ट। अगला हमारा शब्द है इंसॉल्वेंसी। इंसॉल्वेंसी यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इंसॉल्वेंसी का मतलब होता है ऋण ना चुका पाना या दिवालियापन होना। यदि किसी ने किसी से, किसी बैंक से कोई कर्जा लिया है, कोई ऋण लिया है और वो उसे वापस चुकाने में असमर्थ हो जाता है तो उसे बोला जाएगा इंसॉल्वेंट, और ऐसी स्थिति को बोला जाएगा इंसॉल्वेंसी। <coughs> माफ कीजिएगा। अगला हमारा शब्द है मॉर्टेलिटी। मॉर्टेलिटी यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। मॉर्टेलिटी का मतलब होता है मरने वालों की संख्या या मृत्यु दर से, डेथ रेट, डेथ फैटेलिटी, उसे बोला जाएगा मॉर्टेलिटी। अगला हमारा शब्द है इनडिस्क्रिमिनेट। इनडिस्क्रिमिनेट वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इनडिस्क्रिमिनेट वर्ड का मतलब होता है बिना सोचे समझे कोई काम करना, लापरवाही बरतना, बेपरवाही बरतना, किसी काम को करते हुए अपनी बुद्धि का प्रयोग ही ना करना, उसे बोला जाएगा इनडिस्क्रिमिनेट। अगला हमारा शब्द है ससेप्टिबल। ससेप्टिबल यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। ससेप्टिबल का मतलब होता है ऐसी कोई चीज जिसे फिजिकली या मेंटली इजीली हर्ट किया जा सके, जो बेहद कोमल हो, दुर्बल हो, बेहद कमजोर होना, उसे बोला जाएगा ससेप्टिबल। अगला हमारा शब्द है ramp up. Ramp up word यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। रैंप अप का मतलब होता है अचानक से, मतलब बड़ी तेजी के साथ वृद्धि हो जाना किसी भी चीज में, बढ़ना किसी चीज का, लगातार वृद्धि होना, बढ़ना, इंक्रीज होना किसी चीज का, उसे बोला जाता है रैंप अप। अगला हमारा शब्द है सीवियर। सीवियर यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। सीवियर का मतलब होता है ऐसी कोई स्थिति या ऐसी कोई बात जो बेहद गंभीर हो, कष्ट पहुंचाने वाली हो, कष्टमय हो, उसे बोला जाएगा सीवियर।
अगला हमारा शब्द है इनडिस्पोज्ड। इनडिस्पोज्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इनडिस्पोज्ड का मतलब होता है, और ये न्यू वर्ड था, मैंने बताया था आपको जब हमने डिस्कस किया था ये वर्ड, इनडिस्पोज्ड का मतलब होता है अस्वस्थता की स्थिति होना, बीमार होना, तबीयत खराब होना, उसे बोला जाता है इनडिस्पोज्ड। अगला हमारा शब्द है एक्सपांशन। एक्सपांशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एक्सपांशन का मतलब होता है किसी भी चीज का प्रसार होना, फैलाव होना, उसका विस्तार होना, ग्रोथ होना, इंक्रीज होना किसी चीज में, उसे बोला जाता है एक्सपांशन। अगला हमारा शब्द है एंथ्यूज्ड। एंथ्यूज्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। एंथ्यूज्ड का मतलब होता है एकदम उत्साह से भरे होना, जोश से भरे होना, उत्साहित होना, एक्साइटेड, एंथुजियास्टिक होना, उसे बोला जाता है एंथ्यूज्ड। अगला हमारा शब्द है प्रोक्रेस्टिनेशन। प्रोक्रेस्टिनेशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। प्रोक्रेस्टिनेशन का मतलब होता है किसी भी काम को ना करना, टालते रहना, उसको जानबूझकर देरी करते रहना, टाल मटोल करना, विलंब करना, उसे बोला जाता है प्रोक्रेस्टिनेशन। अगला हमारा शब्द है मैनिपुलेटेड। मैनिपुलेटेड वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। मैनिपुलेटेड का मतलब होता है किसी को प्रभावित करना, किसी व्यक्ति को प्रभावित करना, इन्फ्लुएंस करना किसी को, जिससे कि वो वैसा ही काम करे जैसा हम उसे करने के लिए कहें, तो ऐसी स्थिति को बोला जाता है मैनिपुलेटेड। अगला हमारा शब्द है टार्निश। टार्निश यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। टार्निश का मतलब होता है किसी को कलंकित करना, अपमानित करना या क्रिटिसिज्म करना किसी का, या हम बोल सकते हैं किसी चीज को मिलाकर, किसी चीज में कोई चीज मिलाकर उसको दूषित कर देना, खराब कर देना, उसे बोला जाएगा टार्निश। अगला हमारा शब्द है डिस्पैरेज। डिस्पैरेज यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। डिस्पैरेज का मतलब होता है किसी की बुराई करना, निंदा करना, क्रिटिसिज्म करना, किसी का बुराई करना, उसे बोला जाता है डिस्पैरेज। अगला हमारा शब्द है बैफलिंग। बैफलिंग यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। बैफलिंग का मतलब होता है, और ये न्यू वर्ड है, मैंने बताया था आपको, ये न्यू वर्ड है, नोट कर लीजिएगा। बैफलिंग का मतलब होता है किसी को कंफ्यूज करना, पजल करना, भ्रमित करना, उलझन में उसे डाल देना, उसे बोला जाता है बैफलिंग। अगला हमारा शब्द है प्रेजुडिस्ड। प्रेजुडिस्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। प्रेजुडिस्ड का मतलब होता है किसी के साथ किसी तरह का कोई पक्षपात करना, हानि पहुंचाना किसी को, या फिर भेदभावपूर्ण व्यवहार करना, पक्षपात करना, उसे बोला जाता है प्रेजुडिस्ड। अगला हमारा शब्द है आर्बिट्रेरी। आर्बिट्रेरी यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। आर्बिट्रेरी का मतलब होता है मनमानी करना, अपनी मनमाना होना, अनुचित होना, किसी भी नियम या कानून का पालन ना करना, अपनी ही मनमानी करना, और या हम बोल सकते हैं स्वेच्छाचारी होना, उसे बोला जाता है आर्बिट्रेरी। अगला हमारा शब्द है इंटिमिडेट। इंटिमिडेट यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इंटिमिडेट का मतलब होता है किसी को धमकी देना, डराना, धमकाना या भयभीत करना किसी को, उसको बोला जाता है इंटिमिडेट। अगला हमारा शब्द है सेसेशन। सेसेशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। सेसेशन का मतलब होता है किसी भी प्रक्रिया को रोक देना, किसी तरह का कोई विराम, ठहराव या अंत हो जाना, समाप्ति हो जाना किसी चीज की, उसे बोला जाता है सेसेशन। अगला हमारा शब्द है वेग। वेग यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। वेग का मतलब होता है ऐसी कोई स्थिति जो बेहद अस्पष्ट हो, धुंधली हो एकदम, जिसमें अनसर्टनिटी हो, जिसे समझ पाना थोड़ा सा मुश्किल हो, ऐसी कोई बात या ऐसी कोई स्थिति को बोला जाएगा वेग, V A G U E, vague. अगला हमारा शब्द है माइज्मा। माइज्मा यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। माइज्मा का मतलब होता है, <coughs> माफ कीजिएगा गला थोड़ा सा खराब है, माफ कीजिएगा। माइज्मा का मतलब होता है बहुत सारी <coughs> समस्याओं या कठिनाइयों से घिरा होना, एकदम बहुत सारी प्रॉब्लम्स एकदम आ गई हैं और उससे हम घिरे हैं, उसे बोला गया है माइज्मा। या जो जनरली यूज होता है इस वर्ड का, मैंने बताया था आपको, जनरल यूज होता है बहुत, बहुत खतरनाक सी गैस है और उसका जो मिश्रण होता है, गैसों का जो मिश्रण होता है, उसे भी बोला जाएगा miasma, M I S M A, miasma. अगला शब्द है एपेटाइट। एपेटाइट यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एपेटाइट का मतलब होता है सिंपल लैंग्वेज में भूख लगना, बहुत ज्यादा भूख लगना, या हम बोल सकते हैं किसी भी चीज को प्राप्त करने की एक तीव्र इच्छा होना, चाहत होना, उसे बोला जाता है एपेटाइट। अगला हमारा शब्द है शनिंग। शनिंग यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। शनिंग का मतलब होता है किसी भी चीज को टालते रहना, दूरी बनाए रखना किसी चीज से, टालना, बचना, उसे बोला जाता है शनिंग। अगला हमारा शब्द है इंपेरेटिव। इंपेरेटिव यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इंपेरेटिव का मतलब होता है ऐसी कोई बात या ऐसा कोई काम जो बेहद जरूरी हो, बहुत ज्यादा आवश्यक हो, अनिवार्य हो, अत्यावश्यक, उसे बोला जाता है इंपेरेटिव। अगला हमारा शब्द है ग्रीवेंस। ग्रीवेंस यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। ग्रीवेंस का मतलब होता है किसी तरह की कोई शिकायत, दुख, कष्ट या व्यथा बताना, अपनी कंप्लेंट बताना, अपनी कंप्लेंट करना, ग्रज, किसी तरह का ग्रज होना, उसे बोला जाता है ग्रीवेंस। अगला हमारा शब्द है प्लेथोरा। प्लेथोरा यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। प्लेथोरा का मतलब होता है किसी भी चीज की आवश्यकता से अधिक मात्रा में होना, किसी भी चीज का आवश्यकता से अधिक होना, भरमार होना, एकदम एक्सेस क्वांटिटी में होना, सरप्लस होना, भरमार, बाहुल्य, प्रचुरता होना, उसे बोला जाता है प्लेथोरा। अगला हमारा शब्द है स्टैंड ऑफ। स्टैंड ऑफ यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। स्टैंड ऑफ का मतलब होता है आ, किसी भी तरह का कोई प्रोसेस है या कोई बातचीत है, किसी भी तरह का कोई काम है, तो उसमें गतिरोध, रुकावट आ जाना, गतिरोध की स्थिति होना, कि उसमें डेवलपमेंट ही आगे डेवलप ही ना हो पाए, आगे प्रोग्रेस ही ना हो पाए, तो ऐसी स्थिति को बोला जाता है स्टैंड ऑफ। अगला हमारा शब्द है वल्नरेबल। वल्नरेबल यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। वल्नरेबल का मतलब होता है ऐसी कोई चीज जो बेहद संवेदनशील हो, जिसे इजीली फिजिकली या मेंटली हर्ट किया जा सके। संवेदन संवेदनशील होना, नाजुक होना, बेहद कमजोर होना, उसे बोला जाता है वल्नरेबल। अगला हमारा शब्द है बर्जनिंग। बर्जनिंग यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। बर्जनिंग का मतलब होता है किसी भी चीज का बड़ी तेजी के साथ फैलना, विकसित होना, बड़ी तेजी के साथ बढ़ना, फ्लरिश, ग्रो होना किसी चीज का बड़ी तेजी के साथ, उसे बोला जाता है बर्जनिंग।
अगला हमारा शब्द है प्रूडेंट। प्रूडेंट यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। प्रूडेंट का मतलब होता है अपनी बुद्धि का यूज करके विवेकपूर्ण तरीके से सावधानी से कोई कार्य करना, चौकसी बरतना किसी कार्य को करते हुए या कोई डिसीजन लेते हुए, इस तरह का मतलब अपनी बुद्धि का यूज करना, बड़े केयरफुल रहना, उसे बोला जाता है प्रूडेंट। अगला हमारा शब्द है डिप्लॉयमेंट। डिप्लॉयमेंट यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। डिप्लॉयमेंट का जो सिंपल मैंने आपको मतलब बताया था, सैनिकों की तैनाती करना किसी जगह पर, तो उस कंटेक्स्ट में मैंने आपको मतलब बताया था इसका डिप्लॉयमेंट का। डिप्लॉयमेंट का एक जो एडिटोरियल में इसका यूज किया गया था वो किया गया था, कोई प्लान है, किसी तरह का कोई प्लान है तो उसका क्रियान्वयन करना, उसको मूलतः मूल रूप में लाना, मतलब प्रोसेस में लाना किसी चीज को, उसे बोला गया था डिप्लॉयमेंट। अगला हमारा शब्द है इंपेरियस। इंपेरियस यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इंपेरियस का मतलब होता है घमंडी होना, अभिमानी होना, एरोगेंट होना एकदम बिल्कुल से, उसे बोला जाता है इंपेरियस। और ये न्यू वर्ड था, मैंने बताया था आपको, नोट कर लीजिएगा इंपेरियस। अगला हमारा शब्द है आर्किपेलागो। आर्किपेलागो भी न्यू वर्ड था। आर्किपेलागो यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ था। आर्किपेलागो का मतलब मैंने बताया था आपको, छोटे छोटे जो द्वीप समूह होते हैं, छोटे छोटे टापू होंगे, छोटे छोटे जो टापू होंगे उससे मिलकर बना एक द्वीप समूह हो या द्वीप मंडल। यहाँ बात हो रही थी लक्षद्वीप की, उसे बोला गया था आर्किपेलागो, मतलब island, that is called archipelago. अगला हमारा शब्द है रमेजिंग। रमेजिंग वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। रमेजिंग का मतलब होता है कुछ ढूंढने की हम कोशिश कर रहे हैं और कुछ ढूंढते, उस चीज को ढूंढते हुए हम चीजों को इधर उधर फैला रहे हैं, तो उस स्थिति को बोला जाएगा रमेजिंग। अगला हमारा शब्द है फ्रजाइल। फ्रजाइल यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। फ्रजाइल का मतलब होता है एकदम से नाजुक होना किसी चीज का, कमजोर होना, बेहद दुर्बल होना, जिसे डेलिकेट होना, कोई भी चीज वीक होना, फ्रेल, जिसे इजीली हर्ट किया जा सके, उसे बोला जाता है फ्रजाइल। अगला हमारा शब्द है इनहेबिटेंट। इनहेबिटेंट्स यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इनहेबिटेंट्स का मतलब होता है किसी जगह पर रहने वाले, किसी देश में, किसी राज्य में रहने वाला व्यक्ति, वहां का बाशिंदा, स्थायी निवासी, रेजिडेंट वहां का, उसे बोला जाएगा इनहेबिटेंट्स। अगला हमारा शब्द है इंसिस्टेंट। इंसिस्टेंट यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इंसिस्टेंट का मतलब होता है एकदम से, हम कई बार बोलते हैं इनफॉर्मल लैंग्वेज में हम कई बार यूज करते हैं कि इंसिस्ट करना किसी चीज के लिए, किसी को जोर जबरदस्ती करना। तो इंसिस्टेंट का मतलब है यहाँ पे जिद्दी, हठी या अड़ियलता, अड़ियलपन होना, उसे बोला गया है इंसिस्टेंट। अगला हमारा शब्द है डेफेमेशन। डेफेमेशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। डेफेमेशन का मतलब होता है मानहानि करना किसी की, अपयश या फिर क्रिटिसिज्म करना किसी का, निंदा करना किसी की, उसे बोला जाता है डेफेमेशन। अगला हमारा शब्द है इंसाइटमेंट। इंसाइटमेंट यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इंसाइटमेंट का मतलब होता है किसी को किसी बात के लिए, किसी काम के लिए उकसाना, भड़काना, उसे बहुत ज्यादा उत्तेजित करना।
उसे बोला जाता है इंसाइटमेंट। अगला हमारा शब्द है डिस्क्रिमिनेट। डिस्क्रिमिनेट वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। डिस्क्रिमिनेट वर्ड का मतलब होता है किसी से किसी तरह का पक्षपात करना, भेदभाव करना, उसे बोला जाता है डिस्क्रिमिनेट। अगला हमारा शब्द है लेक्यूना। लेक्यूना वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। लेक्यूना का मतलब होता है किसी तरह का कोई सिस्टम है, कोई प्रोसेस है, तो उसमें किसी तरह की कोई कमियां होना, कई तरह की उसमें कोई कमियां होना, कमी निकालना या कोई खामी होना किसी तरह की उसमें, उसे बोला जाता है लेक्यूना। अगला हमारा शब्द है एमिनेंट। एमिनेंट यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। एमिनेंट का मतलब होता है ऐसी कोई अप्रिय घटना जो हमें लगता है कि इन फ्यूचर में घटने ही वाली हो, अप्रिय घटना जो शीघ्र ही घटने वाली हो, उसे बोला जाएगा एमिनेंट। अगला हमारा शब्द है इनेविटेबल। इनेविटेबल वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इनेविटेबल का मतलब होता है ऐसी कोई घटना, ऐसा कोई बात जो होकर ही रहेगी, जिसे हम टाल नहीं, जिसे हम टाला ही ना जा सके, जो अनअवॉइडेबल हो, उसे बोला जाता है इनेविटेबल। अगला हमारा शब्द है कैटास्ट्रॉफी। कैटास्ट्रॉफी यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। कैटास्ट्रॉफी का मतलब होता है एकदम से महाविपत्ति आ जाना, आकस्मिक एकदम से तबाही होना, विनाश, डिजास्टर, कैलेमिटी, उसे बोला जाता है कैटास्ट्रॉफी। ये वर्ड यूज हुआ था चक्रवात के लिए, कैटास्ट्रॉफी। अगला हमारा शब्द है आफ्टरमाथ। आफ्टरमाथ वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। आफ्टरमाथ का मतलब होता है कोई घटना घट चुकी है, कोई मोस्टली वो किस तरह की घटना हो, अप्रिय घटना हो या कोई महत्वपूर्ण घटना हो, उस घटना के घटित होने के बाद जो आने वाले होने वाले परिणाम होंगे उसे बोला जाएगा आफ्टरमाथ। अगला हमारा शब्द है पॉस्ट्यूलेट्स, और ये पॉस्ट्यूलेट्स वर्ड वीकली वोकैबुलरी का अंतिम शब्द है। पॉस्ट्यूलेट वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ था। पॉस्ट्यूलेट का मतलब मैंने आपको बताया था किसी चीज के सही होने का प्रस्ताव रखना, कोई बात हम बोल रहे हैं तो उसका प्रपोजल रखना या फिर उसे स्वीकार कर लेना कि इन फ्यूचर उस बात का आधार मानकर उसे हम सिद्धांत की तरह स्वीकार कर सकें, उसे बोला जाता है पॉस्ट्यूलेट्स। तो ये postulates word the Hindu editorial vocabulary का जो वीकली हम रिवीजन करते हैं अंतिम शब्द था। तो मैंने आपको फटाफट से ये रिवीजन केवल करवाया है, मैंने इसमें ना आपको एक्सप्लेनेशन ज़्यादा दी है, सिर्फ मैंने आपको फटाफट से रिवीजन मैंने करवाया जिससे आपका समय थोड़ा सा बचे और जल्दी जल्दी से आपको वर्ड भी थोड़े से रिमाइंड हो जाए, क्योंकि आ, किसी भी चीज़ का जो रिवीजन है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है लर्निंग प्रोसेस में। तो आप ये वीडियो ज़रूर करके देखिएगा और वीकली आप देखिए देखे देख ज़रूर करके देखा कीजिए ये वीडियो। पिछले हफ्ते में भी मैंने शायद नहीं बनाया था क्योंकि काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट किया था कि उन्हें वीडियो ये मतलब यूजलेस है वीडियो वीकली वोकैबुलरी का ये, तो इस बार भी मैंने बना दिया है। चलिए आप देख लीजिएगा, फटाफट मैंने रिवीजन आपको करवा दिया है। तो प्लीज़ यदि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इसके अलावा यदि आपने इस वीडियो का जो ऑडियो सुना है तो आप मुझे खबरी ऐप पे फॉलो कर सकते हैं। खबरी एक ऑडियो पॉडकास्ट प्लेटफॉर्म है, आप प्ले स्टोर में जाके ऑडियो जो आपका खबरी है वो डाउनलोड कर सकते हो। खबरी एक ऐप है, तो वहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें और भी मिल जाएंगी सरकारी नौकरी से रिलेटेड, करंट अफेयर्स हैं, काफ़ी सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें और भी है वहाँ पे। तो आप मेरे चैनल को वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हो। यदि आपने ऑडियो सुनना है वह ऐप का तो आप वहाँ पे मुझे फॉलो कर सकते हैं खबरी ऐप पर।
तो आज की इस वीडियो में इतना ही, इस रिवीजन में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए बने रहिए चैनल पर। Thank you, thanks for watching.